तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का shravan lecturer में। तो दोस्तों मेरा नाम आकाश है। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं samajik vigyan के वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इतने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अब बात करने वाला हूं दोस्तों कि आपको क्या बताया जाए, ठीक है। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस वीडियो को देखने के बाद आप दिल पूरा खुश हो जाएगा आप लोगों का कि यहाँ तक क्वेश्चन आज इस वीडियो में आप लोग पढ़े हैं। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना है। और एक आप लोग से शिकायत ये चीज़ है कि आप लोग वीडियो को लाइक नहीं करते हैं, या आप लोग को तो ये मालूम नहीं चलता कि हम लोग कितना मेहनत कर रहे हैं। आपको देखिए, क्या आपको वीडियो भेजने से पहले देखिए क्या क्या किया जाता है। पहले लिखा जाता है, लिखने के बाद वीडियो बनाया जाता है, फिर हम यहाँ सेंड करता हूँ सर, एक्सपोर्ट करते हैं, फिर उन्हें अपलोड करते हैं, थंबनेल वगैरह, टाइटल, डिस्क्रिप्शन, टैग लिखते हैं, तब वीडियो अपलोड करते हैं। इतना मेहनत करने के बाद कम से कम चार या पाँच घंटा लगता है एक वीडियो सब कुछ करने में, ठीक है। आप लोग वीडियो प्ले करते हैं लेकिन वहाँ पे लाइक का बटन होता है, उसमें खाली एक बार टिपने में मालूम नहीं आपको क्या हो जाता है, ठीक है। अब वीडियो आप लोग को अच्छे से अच्छी प्रोवाइड किया जा रहा है, अच्छे से आपको मेहनत कराया जा रहा है, तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, ठीक है। इसके अलावा आप शिकायत नहीं आना चाहिए, आप लाइक कीजिए। हम बेहतर से बेहतर एक एक से क्वेश्चन आपको देंगे कि पूरा एग्जाम में हिट करेगा आपको, ठीक है। नहीं विश्वास हो रहा तो इस वीडियो के देखिए। चलिए देखिए यहाँ पे इतने अच्छे अच्छे क्वेश्चंस में लेकर आया हूँ कि आपको क्या बताया जाए। देखिए samajik vigyan आप आ, का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने वाले हैं और रफ कलम लेके आप तैयार हो जाइए। सारे क्वेश्चन को आपको नोट करते हैं, साथ ही साथ समझते चलना है। चलिए क्वेश्चन पहला देखिए, क्वेश्चन पहला है कि तृतीयक क्षेत्र के अंतर्गत कौन से उद्योग आते हैं। देखिए कितना मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि तृतीयक क्षेत्र के अंतर्गत कौन से उद्योग आते हैं, अथवा या तो इसी क्वेश्चन को ऐसे देता है या तो इसी क्वेश्चन को ऐसे देगा, दोनों में से कोई दे सकता है, ठीक है। तो दोनों याद होने चाहिए। या तो आपसे देगा अर्थव्यवस्था के तृतीयक क्षेत्र से आप क्या समझते हैं, कोई दो उदाहरण दीजिए। तो दोनों प्रकार से कोई भी क्वेश्चन पूछे हमको आंसर एक ही लिखना है। क्या लिखना है, देखिए कि तृतीयक क्षेत्र के अंतर्गत सूचना प्रौद्योगिकी वह सॉफ्टवेयर उद्योग आते हैं। समझ में आया कि तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत क्या आता है, सूचना प्रौद्योगिकी, सॉफ्टवेयर उद्योग आते हैं। तो इस प्रकार इस क्वेश्चन को आपको अभी से बता दे रहा हूँ, क्वेश्चनों को लिख कर अब मैं जितना वीडियो बनाऊंगा, ठीक है, मैं जितना वीडियो आपको प्रोवाइड करूंगा सारे वीडियोस का नोट्स होना चाहिए आपके साथ। फिर आप एग्जाम में जाइए, अगर नहीं फंसता है तब हमें जो भी कहना हो कर दीजिएगा, ठीक है। बहुत समय लगता है इन सारे क्वेश्चनों को खोज के लिखने में कि जो इंपॉर्टेंट हो आपके एग्जाम के लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है कि केरल के अन्य राज्य राज्यों की तुलना में शिशु मृत्यु दर कम क्यों होते हैं। कह रहा है कि केरल के अन्य राज्यों की तुलना में शिशु मृत्यु दर कम क्यों है। तो आप इसका उत्तर देखिए क्यों कम है कि स्वास्थ्य और शिक्षा की मौलिक सुविधाएं पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध होने के कारण केरल में शिशु मृत्यु दर कम है। तो इन क्वेश्चनों को मैं स्टार लगा देता हूँ, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये सारे क्वेश्चनों को जितना इस वीडियो में बताऊंगा सारे क्वेश्चन को नोट करके याद करके एक बार पढ़ के ही एग्जाम में बैठिएगा आप लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सार्वजनिक वितरण प्रणाली से आप क्या समझते हैं। सार्वजनिक वितरण प्रणाली से आप क्या समझते हैं, तो उत्तर आप देंगे कि सार्वजनिक वितरण प्रणाली से आशय उस वितरण प्रणाली से है जिसमें उपयोग की कुछ वस्तुओं अथवा खाद्य पदार्थों के न्यूनतम मूल्य पर उपलब्ध कराया जाता है। ठीक है, तो आप इस क्वेश्चन का आंसर लिखेंगे। सार्वजनिक वितरण प्रणाली से आप क्या समझते हैं? तो सार्वजनिक वितरण प्रणाली यही होता है, ठीक है, कि सार्वजनिक वितरण प्रणाली से आशय उस वितरण प्रणाली से है जिसमें उपयोग की कुछ वस्तुएं अथवा खाद्य पदार्थों के न्यूनतम मूल्य पर उपलब्ध कराया जाता है। ठीक है, तो इन क्वेश्चनों को आपको नोट कर लेता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि यहाँ तक आप लोग नोट कर लिए होंगे। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, उसे नोट कीजिए आप लोग। चलिए दोस्तों एक क्वेश्चन देखते हैं। देखिए वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भारत में लिंग अनुपात गिरने का क्या कारण है। देखिए वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एक बार स्टार मुझे फिर बनाना पड़ेगा इसको कि भारत में लिंग अनुपात गिरने का क्या कारण है। तो आप उत्तर देंगे कि भारत में लिंग अनुपात गिरने का मुख्य कारण लड़कों के प्रति सकारात्मक सोच तथा लड़कियों के प्रति नकारात्मक सोच है, जिसके कारण देश का लिंगानुपात प्रति हजार लड़कों पर लड़कियों की संख्या गिरकर मात्र कितना नौ सौ तिरालीस रह गई है। इसलिए भारत में लिंगानुपात गिरने का यही कारण है। ठीक है, तो देखिए क्वेश्चनों को आपको पढ़ के एक बार दो बार पढ़ के एग्जाम में जाना है। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग नोट कर लिए होंगे। इसी के साथ बढ़ेंगे नेक्स्ट, और मैं लाइक करते रहिए, ठीक है, बार बार मैं नहीं कहूँगा, लाइक करते रहिए आप। देखिए भारतीय लोकतंत्र की दो विशेषताएं लिखिए, भारतीय लोकतंत्र की दो विशेषताएं लिखिए। तो उत्तर में देखिए भारतीय लोकतंत्र की दो विशेषताएं निम्नलिखित हैं। तो कौन कौन से? तो पहला है लोकप्रिय संप्रभुता, लोकप्रिय संप्रभुता हेडिंग है, इसमें आप लिखेंगे कि भारतीय लोकतंत्र संप्रभुता पर आधारित है, इसमें लोग अपनी शक्ति का प्रयोग कर सकते हैं, इसमें लोग अपनी शक्ति का प्रयोग कर सकते हैं। और दूसरा क्या लोकतंत्र की विशेषता है? राजनीतिक समानता। और ये राजनीतिक समानता क्या कहता है कि भारतीय लोकतंत्र में सभी नागरिक अलग-अलग जाति, पंथ, धर्म, लिंग के पश्चात भी कानून के समक्ष समान माने जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हमें दो विशेषता लिखना था भारतीय लोकतंत्र का, तो हम दो विशेषता लिख दिए, उसके बारे में भी हम लोग लिख दिए हैं डिटेल से। उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन आप लोग नोट कर लिए होंगे। चलिए इसी के साथ बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे यह है कि सीमांत सड़कों का महत्व बताइए। इस सारे क्वेश्चन रिपीटेड हैं, समझिए सब क्वेश्चन पूछे गए हैं, सब क्वेश्चन पूछे गए हैं। सीमांत सड़कों का महत्व बताइए, तो उत्तर में लिखिए कि सीमांत सड़कों का महत्व निम्न रूप में है। कौन कौन से रूप में भाई? तो देखिए पहला पॉइंट लिखिए, इन क्षेत्रों ने दुर्गम क्षेत्रों में अभिगम्यता बढ़ाई है। ये उत्तरी तथा उत्तरीय पूर्व क्षेत्रों में सामरिक कार्यों को संपन्न करने में सहायता प्रदान करती है। और तीसरा पॉइंट लिखना है कि इन क्षेत्रों ने आर्थिक विकास में अत्यधिक सहायता पहुंचाई है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन आप लोग लिख के नोट कर लिए होंगे अच्छे ढंग से। अब हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की और नेक्स्ट क्वेश्चन की और उसे समझने की कोशिश करेंगे। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपकी स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि किन्हीं दो लौह खनिजों के नाम बताइए तथा उन राज्यों के नाम भी बताइए जो इन खनिजों के प्रमुख उत्पादक हैं। तो देखिए या तो ये क्वेश्चन पूछेगा या तो आप इसी क्वेश्चन को आपको इस प्रकार पूछेगा कि भारत के किन्हीं दो लौह उत्पादक राज्यों के नाम लिखिए। तो चलिए देखिए लौह अयस्क जो है वो कहाँ पे है? कर्नाटक पे है। और मैग्नीज जो है वो कहाँ? उड़ीसा में बनता है। तो मैग्नीज जो उत्पादक है वो किस राज्य में है? उड़ीसा में। और लौह अयस्क उत्पादक क्षेत्र कहाँ है? कर्नाटक में। तो ये दो ठे आपने लिख दिया, उसका राज्य भी आपने बता दिया कि किस स्टेट में। उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन आप लोग नोट कर लिए होंगे। Very most important question, question को एक बार, दो बार, तीन बार देख कर जाना है आप लोगों को। चलिए इसी के साथ हम बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कितना इंपॉर्टेंट है कि अभ्रक के कोई दो उपयोग लिखिए, अभ्रक के कोई दो उपयोग लिखिए। तो उत्तर में लिखेंगे कि अभ्रक के दो उपयोग निम्नलिखित हैं, दो ही उपयोग लिखना है तो पहला दूसरा। देखिए पहला क्या लिखना है कि उच्च गलनांक होने के कारण इसका उपयोग बहुत से उद्योगों में किया जाता है। उच्च गलनांक होने के कारण इसका उपयोग बहुत से उद्योगों में किया जाता है। और दूसरा उपयोग लिखना है कि वर्तमान में इसका उपयोग बिजली के उपकरणों में किया जाता है क्योंकि यह ताप एवं विद्युत का कुचालक होता है, इसलिए अभ्रक का प्रयोग क्या किया जाता है, बिजली के उपकरणों में किया जाता है। तो देखिए अभ्रक के दो उपयोग लिखना था, मैंने दो उपयोग आपको बता दिया अच्छे तरीके से, आप लोग नोट कर सकते हैं। नोट कर सकते नहीं, नोट करना ही पड़ेगा आप लोगों को, ठीक है। इन सारे क्वेश्चनों को तैयार करके जाइए, फिर ये मत कहिएगा कि हम लोग को सर तैयारी बढ़िया से नहीं करवाए हैं। बात ये जो बता दे रहा हूँ आप लोगों को। देखिए क्वेश्चन यह है कि भारतीय कृषि की किन्हीं तीन समस्याओं का वर्णन कीजिए। देखिए 2020 में, 2017 में, देखिए इसलिए मैं इसको डेट लिख दिया हूँ कि देखिए तीनों क्वेश्चन बहुत, ये एक ही क्वेश्चन किस प्रकार पूछता है कि भारतीय कृषि की किन्हीं तीन समस्याओं का वर्णन कीजिए। 2020 में, 2017 में पूछा गया था। आ इसी क्वेश्चन को इस प्रकार पूछा गया कि भारत में निम्न कृषि उत्पादकता के तीन प्रमुख कारण बताइए, ठीक है, 2014 में, 2016 में। देखिए फिर इसी क्वेश्चन को पूछ देगा कि भारतीय कृषि के पिछड़ेपन के कोई तीन कारण लिखिए। तो देखिए तीनों पूछे गए हैं, किस तरफ घुमाया फिर आया है। तो आप उत्तर में लिखेंगे कि भारतीय कृषि की समस्या, पिछड़ेपन, निम्न उत्पादकता के प्रमुख कारण निम्नलिखित हैं। कौन कौन है? तो पहला है कृषि की वर्षा पर निर्भरता, दूसरा कृषि जोतों का छोटा आकार, और चौथा तीसरा श्रम प्रधान तकनीकी, और चौथा भूमि पर जनसंख्या भार में वृद्धि। तो एक मैं एक्स्ट्रा ही बता दिया हूँ ताकि आप लोगों को याद हो सके अच्छे तरीके से, आप तीन लिख देंगे। उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन आप लोग एक बार क्वेश्चन दिखा देता हूँ मैं आंसर सहित। इन क्वेश्चनों को उम्मीद करता हूँ कि आप लोग नोट कर लिए होंगे और अच्छे से तैयार करके जाएंगे, हमारी बात को हंड्रेड परसेंट मानेंगे आप, ठीक है, अगर अच्छा परसेंटेज लाना चाहते हैं तो। चलिए दोस्तों देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, कितना वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन यह है कि रबी की किसी एक फसल का नाम एवं उसके बोने का समय बताइए। देखिए वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि नहीं, ये क्वेश्चन रिपीटेड क्वेश्चन है, सब क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि रबी की किसी एक फसल का नाम एवं उसके बोने का समय बताइए। तो उत्तर में लिखेंगे आप, गेहूँ एक रबी फसल है। गेहूँ एक क्या है? रबी फसल है जो शीत ऋतु में अक्टूबर से दिसंबर के मध्य बोई जाती है और ग्रीष्म ऋतु में अप्रैल से जून के मध्य काट ली जाती है। तो देखिए रबी क्या गेहूं की फसल है और कह रहा है कि अक्टूबर और दिसंबर में बोई जाती है और ग्रीष्म ऋतु में अप्रैल और जून में काट ली जाती है, जो इस समय बोया गया है, ठीक है। तो वही चीज़ है, तो आप लोग आराम से ये क्वेश्चन आएगा तुरंत उड़ा देंगे आप लोग, ठीक है। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग नोट कर लिए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों ये कह रहा है कि भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना का नाम लिखिए।
क्वेश्चन को समझिए, भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना का नाम लिखिए। तो उत्तर में लिखेंगे आप कि भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना भाखड़ा नांगल परियोजना है। यह सतलुज नदी पर निर्मित है। कहाँ? सतलुज नदी पर निर्मित है। और कौन है? भाखड़ा नांगल परियोजना है, भारत की सबसे बड़ी बहु-, बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग नोट कर लिए होंगे और याद कर लिए होंगे, ठीक है, मतलब याद कर लेंगे लिख के फेयर कॉपी पे। हमारा नोट्स एक अलग कॉपी ले लीजिए, जितना मैं पढ़ाऊंगा उस पर सिर्फ मेरे ही वीडियोस के आप नोट्स लिखते रहिए। और भी सर के लिखिए, ऐसी बात नहीं है, सभी सर अच्छे पढ़ाते हैं, सभी सर का लिखिए, लेकिन मेरा एक अलग से बनाए रखिए कि यह आकाश सर का है, इस पर आकाश सर जितने इंपॉर्टेंट है, तो क्या ताकि पेपर में आए तो आपको यह अनुभव लग सके कि हाँ जितना पढ़ाए फंस रहा है कि नहीं फंस रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों यह है कि वनों के किन्हीं दो प्रत्यक्ष लाभों को बताइए। वनों के किन्हीं दो प्रत्यक्ष लाभों को बताइए। तो आप उत्तर में लिखेंगे कि वनों के दो प्रत्यक्ष लाभ निम्नलिखित हैं। कौन कौन से दो ही लाभ आपको बताना है। चलिए, तो पहला लाभ यह है कि वनों से घरेलू उपभोग की वस्तुएं, पशुओं हेतु चारा तथा ईंधन हेतु लकड़ी और वन्य जीवों का आवास का आवास प्राप्त होता है, मतलब दो बार लिख दिए हैं, आवास प्राप्त होता है, ठीक है। वनों से घरेलू उपयोग की वस्तुएं, पशुओं हेतु चारा तथा ईंधन हेतु लकड़ी और वन्य जीवों के लिए आवास प्राप्त होता है। और दूसरा आपको लाभ लिख देना इसका कि वनों से वातावरण में ऑक्सीजन की पूर्ति होती है। वेरी मोस्ट पॉइंट यह है कि वनों से क्या होती है, वातावरण में ऑक्सीजन की क्या होती है, पूर्ति होती है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन आप लोग नोट कर लिए होंगे आंसर सहित, और इसे नोटबुक में आप लोग लिखेंगे भी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ चलते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन ये कह रहा है कि भारत में पाई जाने वाली दो मिट्टियों के नाम क्षेत्र सहित लिखिए। भारत में पाई जाने वाली दो मिट्टियों के नाम क्षेत्र सहित लिखिए। तो आप उत्तर में लिखिए कि भारत में पाई जाने वाली दो मिट्टियों के नाम क्षेत्र सहित निम्नलिखित हैं। तो कौन-कौन निम्नलिखित हैं भारत में पाई जाने वाली दो मिट्टियों के नाम? तो देखिए यहाँ पे इस स्लिप में दिखा देता हूँ ताकि आप लोग अच्छे से नोट कर सकते हैं। तो पहला है जलोढ़ मिट्टी। और जलोढ़ मिट्टी क्या कर रहा है कि उत्तरी मैदान में उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा आदि राज्यों में पाया जाता है। जलोढ़ मिट्टी कहाँ पाया जाता है? उत्तरी मैदान में, उत्तर प्रदेश में और पंजाब में और हरियाणा आदि राज्यों में पाया जाता है। और दूसरा आपका काली मिट्टी। और काली मिट्टी कहाँ है? तो दक्कन के पठार, महाराष्ट्र, तमिलनाडु आदि राज्यों में पाया जाता है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं इतना क्वेश्चन रखा हूँ ताकि रोज क्वेश्चन आपको प्रोवाइड करना है तो भारी भी हो जाएगा, आप लोग को लिखना भी पड़ेगा नोटबुक में और याद भी करना पड़ेगा। तो इसलिए क्योंकि अभी एक दो महीने पेपर आपके हैं तो रेगुलर वीडियोस जाती रहेंगे, आपका पूरा सिलेबस कंफर्म कराने की गारंटी मेरी है, सारा कंप्लीट करा देंगे हम लोग। बस आप लोग चीज़ों को नोट करते रहिए और याद करते रहिए और एग्जाम हॉल में पहुँच जाइए और अच्छा परसेंटेज लाइए, हम लोग को यही चाहिए। चलिए तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में।